हाँ हेलो दोस्तों, Rajwant Singh Mohali आपके अपने YouTube channel Property Gurukul में मैं आपका बहुत बहुत स्वागत करता हूं। और जो आज का वीडियो है वो किसी property के डॉक्यूमेंटेशन को लेके है, कैसे revenue record में गलती हो जाती है और उसको कैसे ठीक किया जाता है, उसके बारे में मैं आज आपसे बात करना चाहता हूँ। इसका मैंने जो टाइटल है वीडियो का वो लिखा है जिनियालॉजिकल या फैमिली ट्री, उसको कुर्सीनामा बोलते हैं Hindi में। कुर्सीनामा का मतलब है जो हमारी फैमिली ऊपर से शुरू हुई है, सपोज हमारे दादाजी से, दादाजी के बाद पिताजी, पिताजी के भाई बहनें और आगे हम, उस तरीके का हम इसको बोलते हैं फैमिली ट्री या जिनियालॉजिकल ट्री, कुर्सीनामा। ये कुर्सीनामा जब आप revenue record में बात करते हो, काम करते हो, या आपको revenue record में वसीयत के बेस पे या डिसीज्ड बंदे के जो property है आगे जानी होती है, उसमें ये जो टर्म्स हैं ये हमारे यूज़ में आती हैं। सो ये मैंने लिखा है कुर्सीनामा। और कुर्सीनामा क्या है, ये गंगा राम जी हैं कोई, गंगा राम जी डिसीज्ड हैं। डिसीज्ड का मतलब हम उसको यहाँ शब्द लिखा मुतवफ़ी, फौत, डिसीज्ड, ये भी लिख सकते हैं। तो ये इनकी डेथ हो चुकी है। डेथ होने के बाद जो ये property है, कितनी property है, टोटल लैंड मैंने लिखा है बारह कनाल और सोलह मरला। यदि आप पंजाब में हो, हरियाणा में हो, तो आपको हंड्रेड परसेंट ये समझ आ जाएगी कि पंजाब में मेजरमेंट जो है हरियाणा के साथ साथ ये कनाल मरलों में और बिग्गा बिस्वे में चलती है। सो ये अलग तरीके की, मतलब हमारे पास दो तरीके की जो मिनती है वो चलती है। ये जो property है ये कनाल मरलों में है, बारह मरले, बारह कनाल सोलह मरले ज़मीन है। इसको यदि मैं बारह कनाल को बीस से मल्टीप्लाई करूं, दो सौ चालीस, दो सौ चालीस प्लस सोलह, दो सौ छप्पन, मतलब एक कनाल में बीस मरले होते हैं और बीस मरले को यदि हम बारह से मल्टीप्लाई करें, दो सौ चालीस प्लस सोलह, दो सौ छप्पन मरले बन गए। दो सौ छप्पन मरले को यदि इसके छोटी जो यूनिट है उसको हम बोलते हैं सरसाई, ये लिखा सरसाई मैंने। यदि दो सौ छप्पन मरले हैं और एक मरले में नौ सरसाई होती है, दो सौ छप्पन को यदि हम नौ से मल्टीप्लाई करेंगे तो ये तेईस सौ चार सरसाई आ जाएगी। एक सरसाई का जो एरिया है लगभग तीन पॉइंट छत्तीस स्क्वायर यार्ड होता है।
ये लगभग। तो इतना मतलब होता है तीन पॉइंट छत्तीस का मतलब ये हो गया कि बारह कनाल सोलह मरले के पहले हमने टोटल मरले बनाए और मरले के बाद फिर सरसाइयाँ बनाई, क्योंकि ये इसी तरीके से हमने इनमें बंटवारा करना है, इनके शेयर जो जाने हैं। सो इसमें जो पहले मैंने लिखा गलत इंतराज, इंदराज क्या होता है? इंतरा इंदराज होता है एंट्री। जो गलत तरीके से revenue रिकॉर्ड में गलत एंट्री हो गई है वो क्या हो गया, ये गंगाराम जी हैं, गंगाराम जी के तीन बेटे हैं, जोगिंदर कुमार, कांसी राम, अशोक कुमार और उनकी वाइफ का नाम है चंद्रवंती। तो हुआ क्या, ये पता नहीं कैसे हुआ कैसे नहीं हुआ, ये क्या मतलब उनसे पटवारी के रिकॉर्ड में गलती हो गई, लेकिन इन आदमियों का उन्होंने मतलब जो शेयर है बहुत ही कम लिख दिया। तो उसमें हुआ क्या, जोगिंदर कुमार है, जो जोगिंदर कुमार की डेथ हो चुकी है, जोगिंदर कुमार की वाइफ है रामदेवी, वो जीवित है, और उनका सन है रंचन कुमार। दोनों का, जोगिंदर कुमार और रामदेवी का जो बेटा है उनका नाम रंचन कुमार है, ये मैंने लिख दिया है सन ऑफ जोगिंदर कुमार। तो एक बटा तीन शेयर इसको जाना था, एक बटा तीन इसको चला गया चंद्रवंती को, तैंतीस परसेंट, तैंतीस परसेंट, साढ़े सोलह परसेंट कांशीराम और साढ़े सोलह परसेंट अशोक कुमार जी को चला गया। जबकि होना क्या था, होना ये था कि इसमें चार हिस्सेदार हैं। नंबर वन कांशीराम, ये भी उनका बेटा है, ये भी सन है उनका, और ये अशोक कुमार, ये भी सन है। मतलब तीन बेटे, जोगिंदर कौर, जोगिंदर कुमार, कांशीराम, अशोक कुमार और चंद्रावती उनकी वाइफ। मतलब ये होना ये चाहिए था कि चार हिस्से एक बटा चार शेयर में जाने चाहिए थे, लेकिन रिकॉर्ड में गलती होगी। रिकॉर्ड में गलती होने की वजह से ये एक बटा तीन शेयर इनको दे दिया और एक बटा छः शेयर इनको दे दिया, दोनों को एक बटा तीन कर दिया और एक बटा तीन इसको कर दिया चंद्रवंती को। तो आप इसको मैंने आगे लिखा है सेहत इंद्राज, जो फर्द में जमाबंदी में कोई गलती हो जाती है, इसमें गलती हो जाती है उसको फर्द बदर बोलते हैं। यदि नाम वगैरह में गलती हुई, यदि रिकॉर्ड में गलती है तो उसको सेहत इंदराज बोलते हैं। इंदराज का मतलब एंट्री, जब सेहत बीमार, ये बीमार एंट्री है, ये सेहत बंद, जब हम मतलब वो बिल्कुल ठीक हो गया, उसको ठीक किस तरीके से किया फिर उनके बाद, तो इनके तीन बच्चे रह गए, गंगाराम जी के बेटे अशोक कुमार बेटा है, ये देखो मैं पहले भी लिखा है अशोक कुमार, फिर कांशीराम और फिर जोगिंदर कुमार। इनका एक बटा तीन शेयर यहाँ आना चाहिए था, लेकिन उन्होंने यहाँ पर एक बटा तीन शेयर कर दिया, जबकि इनका एक बटा चार शेयर आना था। एक बटा चार के हिसाब से जो इनके इनके जो ज़मीन आती है इनके पास, पास आती है एक बटा चार के हिसाब से पाँच सौ छिहत्तर सरसाई आएगी, पाँच सौ छिहत्तर सरसाइज, या सरसाई लिख लो या सरसाई जो भी आप लिख सकते हो लिख लो, क्योंकि ग्रामेटिकली तो थोड़ा बहुत ही गलत हो सकती है, लेकिन टेक्निकली या revenue रिकॉर्ड के हिसाब से ये बिल्कुल ठीक है। एक बटा चार शेयर इसकी पाँच सौ छिहत्तर आनी है, इनकी भी पाँच सौ छिहत्तर आनी थी, और इसकी भी पाँच सौ छिहत्तर आनी थी, लेकिन गड़बड़ कर दी इन्होंने, इसकी भी पाँच सौ छिहत्तर आनी थी, इनकी पाँच सौ छिहत्तर की बजाय सात सौ अठाठ, और ये सात सौ अठाठ की बजाय ये भी सात सौ अठाठ आ गया। सरसाई इतनी इतनी निकाल दी इन्होंने, गलती कर दी। मतलब गलती करके जब ये ठीक किया गया तो ठीक करने के बाद जो ये जोगिंदर कुमार है, इनकी तो जो आना था रंचन कुमार इनका बेटा है, उनके नाम पे भी एक बटा तीन चढ़ा दिया, ये भी पता नहीं कैसे गलती हुई। अब जब ठीक हुआ, सेहत इंदराज हुआ इसका, सेहत इंदराज में टोटल लैंड तो वही रही, गंगा राम जी का जो एरिया मतलब इसका इनकी ज़मीन बारह कनाल सोलह मरले और दो सौ छप्पन मरले या तेईस सौ चार सरसाई, तीन सौ चार सरसाई रही। अब तेईस सौ चार सरसाई में इनके मालिक तीन हो गए, क्योंकि अशोक कुमार जी इनका बेटा है और कांसीराम भी बेटा है, जोगिंदर कुमार है वो बेटा है, वो डिसीज्ड है, वो भी उसके भी वो भी फौत हो चुका है। फौत, फौत का मतलब मौत हो चुकी है उसकी। तो फौत के बाद रामदेवी उसकी जो वाइफ है उसके नाम पे आ गई है। तो अब सिंपल, बहुत सिंपल फार्मूला ये कि यदि हम तेईस सौ चार जो ये टोटल सरसाई है इसको हम तीन से मल्टी तीन से कर लें तो ये तकरीबन सात सौ अठाठ सरसाई एक बंदे की आ जाएगी। और यदि हम चार चौथा हिस्सा चार हिस्सा किया होता तो इसका पाँच सौ छिहत्तर आना चाहिए था, लेकिन उन्होंने गलती से सात सौ अठाठ सरसाई उनकी निकाल दी। property महंगी है और महंगी property होने की वजह से चलो फैमिली अच्छी है, फैमिली समझ गए कि इसमें क्लरिकल मिस्टेक हुई है, क्लरिकल मिस्टेक की वजह से ये मैटर सही हो गया। जब ये डॉक्यूमेंट हमारे पास आए, मेरे पास आए, तो रात को 10 बजे 11 बजे मैंने बैठ के जब देखा इसमें कि ये ये गड़बड़ इसमें हो सकती है, तो वो गड़बड़ ही निकली। और वो गड़बड़ दुरुस्त करने के बाद ये अब बिल्कुल मतलब इसमें revenue रिकॉर्ड में या अपने जो जिस रिकॉर्ड में डॉक्यूमेंटेशन के हिसाब से, टाइटल के हिसाब से बिल्कुल एक नंबर property हो चुकी है। सो आपने, यदि आप real estate का काम करते हो, नहीं भी करते, यदि आप real estate होल्डर हो तब भी आपने अपनी आंखें खोल के रखनी है। कहीं भी गलती हो जाए, कोई छोटी मोटी गलती भी ये करोड़ों में चली जाती है। क्योंकि मैं बार बार कहता हूँ, ये मेरे दोस्तों real estate है, ये रातों रात आदमी को करोड़पति भी बना सकती है और एक गलती, महज एक गलती आपको रोडपति भी बना सकती है। सो दोस्तों ये उम्मीद है, ये जो मेरा आज का वीडियो का टॉपिक है ये काफ़ी टेक्निकल है, हो सकता है आपको समझ ना आए, दो बार, तीन बार, चार बार, पांच बार देखोगे तो यदि आपको ये समझ आ गया तो ये समझना कि आपका कॉन्फिडेंस लेवल यहाँ से यहाँ आ जाएगा। कभी मेरे को भी ये बिल्कुल समझ नहीं आता था, मेरे ऊपर से सिर के ऊपर से निकल जाती थी, लेकिन करत करत अभ्यास है, जैसे जैसे मैं करता गया मेरे को ये थोड़ा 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 करके समझ में आता गया। और जो ऐसी कोई टेक्निकल बात मेरे साथ आती है, मेरे सामने आती है, तो वो मेरा प्रयास रहता है कि अपने व्यूअर्स के साथ अपने दर्शकों के साथ वो बात मैं ज़रूर शेयर करूं, ताकि आपकी ज़िंदगी में कोई ऐसी गलती होके आप करोड़ों का लॉस ना कर बैठें। दोस्तों, वीडियो अच्छी लगे तो लाइक कर देना और अपने दोस्तों के साथ शेयर कर देना। दो बार देखना, चार बार देखना, इकट्ठे बैठ के देखना, समझने की कोशिश करना। और जिन दोस्तों ने अभी तक चैनल सब्सक्राइब नहीं किया, चैनल सब्सक्राइब करके घंटी वाला बटन जरूर दबा लो, ताकि ऐसी नॉलेज वाली वीडियो जिसमें करोड़ों रुपए छुपे हुए हैं, करोड़ों रुपए का नुकसान बचा सकती है, आपसे मिस ना हो जाए। अगला, यदि आपका कोई सवाल है तो आप कमेंट बॉक्स में आके अपना सवाल लिख सकते हो। यदि आप किसी अलग सब्जेक्ट पर वीडियो चाहते हो तो वो भी आप उसमें कमेंट बॉक्स में लिख लिख सकते हो। मैं तकरीबन तकरीबन सारे कमेंट्स पढ़ता हूँ, जितने ज़रूरी होते हैं उनका जवाब भी देता हूँ और उम्मीद करता हूँ कि ऐसे जो टॉपिक हैं वीडियो के, इससे आपकी नॉलेज जो है बहुत ज़्यादा बढ़ेगी, आपका कॉन्फिडेंस लेवल बढ़ेगा, आपके लिए ये मतलब आपकी कॉन्फिडेंस और आपकी पर्सनैलिटी को भी बढ़ाने में ऐसी वीडियो काम करेगी। सो दोस्तों, मिलता हूँ जल्दी। आप अपना ध्यान रखें, पढ़ते जाएं, बढ़ते जाएं, सीखते जाएं, बढ़ते जाएं और जितना आप सीखते जाओगे उतना आपका कॉन्फिडेंस आता जाएगा। उसी कॉन्फिडेंस के साथ हम अपने देश को आगे ले जा सकते हैं, अपने नौजवानों को, अपने समाज को हम आगे ले जा सकते हैं, उनकी सोच बदल सकते हैं। सो दोस्तों, जुड़े रहिए, बढ़ते रहें और पढ़ते रहें। Thank you very much.